नमस्ते साथियों, आज सावन का पहला सोंबार है, इस पवित्र दिवस पर एक महत्वपूर्ण सत्र का प्रारंब हो रहा है और सावन के इस पहले सोंबार को, मैं देश वासियों को बहुत-बहुत सुपकामनाई देता हूँ आज संसत का मनसुन सत्र का भी आरंब हो रहा है देश बहुत बारिकी से देख रहा है कि संसत का यह सत्र सकारात्मक हो, स्रुजनात्मक हो और देश वासियों के सपनों को सिद्ध करने के लिए एक मजबूत नीव रखने वाला हो साथियों भारत के लोकतंत्र की जो गवरव यात्रा है उसमें ये एक महत्वपूर पड़ाव के रूप में मैं देख रहा हूँ व्यक्तिगत रूप से मुझे भी हमारे सभी साथियों को भी ये अत्यंत गर्व का विशह है कि करिब साथ साल के बाद कोई सरकार तीसरी बार वापस आएं और तीसरी पारी का पहला बजेट रखने का सवभाग्य प्राप्त हो ये भारत के लोक्तंत्र की गवरव यात्रा की अत्यंत गर्वमा पुर्ण घटना के रुप में देशी से देख रहा है ये बजेट सत्रा है मैं देश वासियों को जो गारंटी देता रहा हूं क्रमा शहरुप से उन गारंटीयों को जमीन पर उतारना इस लक्ष को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं ये बजेट अम्रित काल का एक महत्वपुन बजेट है हमें पांच साल का जो आउसर मिला है आज का बजेट हमारे उन पांच साल के कायरे की दिशा भी ताय करेगा और ये बजेट 2047 जब आजादी के 100 साल होंगे तब बिक्सित भारत का जो हमारा सपना है उस सपने को पूरा करने की मजबूत नीव वाला बजेट लेकर के हम कल देश के सामने आएंगे हर देश वासी के लिए एक गर्व की बात है कि भारत बड़ी एकोनमी वाले देशों में सबसे तेज गती से आगे बढ़ने वाला देश हैं गत तीन वर्षों में लगातार आठ प्रतिशद ग्रोथ के साथ एट परसेंट ग्रोथ के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं हम ग्रोव कर रहे हैं आज भारत में पॉजिटिव आउटलूक इन्वेस्टमेंट और पर्फॉर्मंस एक प्रकार से अपर्चुनिटीज की पीक पर है यह अपने आप में भारत की विकास यात्रा का एक एहम पड़ाव है साथियों मैं देश के सभी सांसदों से किसी भी दल के क्यों नहूँ मैं आज आगरह पुर्व कहना चाहता हूँ कि हम गत जनवरी से ले करके हम लोगों के पास जितना सामर्थ था उर्थ सामर्थ को ले करके जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़ ली जनता को जो बात बतानी थी बता दी किसी ने राह दिखाने का प्रयास्त किया किसी ने गुरुमरा करने का प्रयास्त किया लेकिन अब वो दोर समाप्त हुआ देश वाच्चियों अपना नेने दे दिया अब चुने हुए सभी सांसदों का करतब्य है सभी राजनितिक दालों की विशेज जिम्मेवारी है कि हमने दल के लिए जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी अब आने वाले पांच वर्ष के लिए हमें देश के लिए लड़ना है देश के लिए जूजना है एक और नेक बन करके जूजना है मैं सभी राजनितिक दलों से भी कहूंगा आएए हम आने वाले चार साड़े चार साल दल से उपर उट करके सिर्फ और सिर्फ देश को समर्पित हो करके संसत के इस गरिमापूर्ण मंज का हम उप्योग करें जन्वरी ट्विंटी नाइन जब चुनाओं का वर्ष होगा आप उसके पाद जाएए मैदान में सदेन का भी उप्योग कर रहा है कर लीजिए उच्छे माइने जो खेल खेलने खेल लीजिए लेकिन तब तक सिर्फ और सिर्फ देश देश के गरीब देश के किसान देश के युवा देश की महिलाएं उनके सामर्थ के लिए उनको एंपावर करने के लिए जन भागी जारी का एक जन अंदोलन खड़ा कर करके 2047 के सपने को पूरा करने के लिए हम पूरी ताकत लगाएं मुझे आज बहुत दूख के साथ कहना है कि 2014 के बाद कोई सांसथ पांच साल के लिए आए कुछ सांसथों को दस साल के लिए मोका मिला लेकिन बहुत से सांसथ ऐसे थे जिन को अपने खेत्र की बात करने का आउसर नहीं मिला अपने विचारों से सांसथ को समृद्ध करने का आउसर नहीं मिला क्योंकि कुछ दलों की नकारात्मक राजनीती ने देश के संसत के महत्वपुर्ण समय को एक प्रकार से अपनी राजनीतिक विफलताओं को ढागने के लिए दुर्प्योग किया हूँ मैं सभी दलों से आगरहपुर्वक कहता हूँ कि कम से कम जो पहली बार सदन में आए हैं ऐसे बहुत बड़ी संख्या में मारे मानने साउसद है और सभी दल में हैं उनको आउसर दीजिए चर्चा में उनके विचारों को प्रगण करने का मोका दीजिए ज्यादा से ज्यादा आगे आने का आउसर दीजिए और आपने देखा होगा कि पार्लामेंट के नए संसद गठन होने के बाद जो पहला संत्र था एक सो चालीस करोड देशवासियों ने बहुमत के साथ जिस सरकार को सेवा करने का हुकम किया है देशवासियों ने उसकी आवाज को कुछलने का और लोक्तितरिक प्रयास हुआ डाई घंटे तक देश के प्रधान मंत्री का गला गौटने का उनकी आवास को रोकने का उनकी आवास को दबाने का लोक्तांत्रिक प्रमपरों में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसका को पस्याताब तक नहीं है दिल में दर्द तक नहीं है मैं आज आगर पुर्वक कहना चाहता हूँ देश वाचियों ने हमें यहाँ देश के लिए भेजा है दल के लिए नहीं भेजा है यह सदन दल के लिए नहीं यह सदन देश के लिए है यह सदन संसबों तक किस सिमा तक नहीं है एक सो चालीस करोड देश स्वासियों की एक विराज सीमात करके ये लिए हैं मुझे आभी स्वास करता हूँ कि हमारे सभी मानिय साउसद पूरी तैयारी के साथ चर्चा को समर्द्द करेंगे कितने ही विरुद्द विचार होंगे विरुद्द विचार बुरे नहीं होते हैं नकारातपक विचार बुरे होते हैं जहां सोचने की सिमाई समाप्त हो जाती है देश को नकारातपक ताकी जरूत नहीं है देश को एक विचार धारा प्रगति की विचार धारा विकास की विचार धारा देश को नई उच्छाईयों पर ले जाने वाली विचार धारा से हमें आगे बढ़ाना होगा मैं पूरे आशा करता हूँ कि हम लोगतंत्र के इस मंदिर का भारत के इस सामान ने मानवी के आशा आकांख्षाओं को पूर्ण करने के लिए शकारात पगरूप से उप्योग करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद साथियों